हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। हिंदी भाषा साहित्य से संबंधित रचना एवं कवियों का वीडियो मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। ये पार्ट थ्री है। इससे पहले पार्ट वन, पार्ट टू मैंने आपको दिया था। मुझे उम्मीद है आपने देखा होगा और रचनाओं को तैयार किया होगा। इस वीडियो की खास बात ये होने वाली है कि इस वीडियो में मैं या आने वाली सभी वीडियो में जो रचना होगी वो रचना किस विधा की है वो भी मैं मेंशन करता चल रहा हूँ। अर्थात अगर ये रचना है तो ये क्या है, उपन्यास। ऐसे ही जितनी रचनाएं मैं यहाँ पे आपको कराने जा रहा हूँ उसके साथ साथ ये लिख दिया है कि वो उपन्यास है कि कहानी है कि नाटक है कि रेखा चित्र है कि संस्मरण है, यात्रा वृत्तांत है, जो भी है मैं मेंशन करता चल रहा हूँ। इससे आपको दो फैक्ट पता चलते रहेंगे और आपकी तैयारी और सॉलिड होती जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। ये पहला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे और आपने टिक भी कर लिया होगा। और मैं यहाँ गुजारिश करता हूँ कि आप जितना स्कोर करते हैं पहले टिक करने के बाद जो मैं बताता हूँ मैच करिए। थर्टी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, थर्टी में आप कितना स्कोर करते हैं आप कमेंट में ज़रूर मेंशन किया करें ताकि मुझे पता चल सके कि आप एक्टिवली क्लासेस ले रहे हैं और आप इंटरेस्ट के साथ ये भी मेंशन करते हैं आउट ऑफ थर्टी आपने ट्वेंटी फाइव पाया या ट्वेंटी पाया, जो भी है ऑनेस्टली मेंशन करते चले तो आकि मज़ा आए मुझे भी देख करके आपने जेन्युइनली अपना स्कोर मेंशन किया है। ओके, तो इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसका आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। अनामदास का पोथा लिखा है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं अतीत के चलचित्र। अतीत के चलचित्र ये है क्या? ये है विधा में रेखा चित्र है। ये किसकी रचना है? तो मैं आपको बताऊं ये जो है आई थिंक आपने सही टिक किया होगा, ये है महादेवी वर्मा का। महादेवी वर्मा का अतीत के चलचित्र। अर्धनारीश्वर बहुत महत्वपूर्ण है, ये आप जानिए है क्या अर्धनारीश्वर। ये निबंध है और इसके लेखक कौन है ये लेखक आपको बताने की जरूरत नहीं। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आम, आपको आंसर दिख रहा होगा तो ये आपको बोनस हो गया कि अर्धनारीश्वर एक निबंध है, है क्या? रामधारी सिंह दिनकर का लिखा हुआ है। आपसे ये पूछ सकता है कि जो अर्धनारीश्वर है रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है ये क्या है, साहित्य विधा में क्या है? तो ये निबंध है। तो चलिए फिलहाल ये तो आपका एक कमी हो गया है ना। अगला है आंधी। आंधी क्या है? आंधी एक कहानी का नाम है। आंधी एक कहानी का नाम है, तो इसके लेखक कौन है? आपके पास चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, महादेवी वर्मा या महावीर प्रसाद द्विवेदी। ओके, तो आंधी कहानी के लेखक का नाम आपको क्लिक करना है, टिक करना है। आई होप आपने कर लिया होगा और इसका सही आंसर है जयशंकर प्रसाद। ओके, तो आंधी जयशंकर प्रसाद की कहानी है। अथाह सागर ये एक विज्ञान लेख है। ये क्या है? विज्ञान लेख है। अथाह सागर नाम है, तो इसके लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर हैं या महादेवी वर्मा, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर जय प्रकाश भारती। ओके, तो आई थिंक आपने कर लिया होगा। जी हाँ, इसका सही आंसर है जयप्रकाश भारती।
अपनी खबर, ये एक आत्मकथा है। अपनी खबर ये है क्या? आत्मकथा है। और इसके लेखक कौन है? महादेवी वर्मा, विष्णु प्रभाकर, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर पांडे बेचन शर्मा उग्र। तो I hope आपने इसको पढ़ा होगा तो सही टिक करेंगे। ये है पांडे बेचन शर्मा उग्र, ये आत्मकथा है किसकी? पांडे बेचन शर्मा उग्र की। आजात शत्रु नाटक के लेखक कौन है? आजात शत्रु है क्या? ये है नाटक, और इसके लेखक कौन है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास दिख रहे हैं, तीन यहाँ पे है, एक यहाँ नीचे है विष्णु प्रभाकर करके। तो I think आपने पढ़ा होगा तो बहुत इजीली कर पाएंगे। ये आसान है लेकिन महत्वपूर्ण है। तो ये है जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद का नाटक है ये। अग्नि रेखा, ये है अग्नि रेखा। अग्नि रेखा किसकी कृति है बताना है। रामधारी सिंह दिनकर, काका कालेलकर, विष्णु प्रभाकर या महादेवी वर्मा। तो ये भी आप लगाइए, देखिए क्या आपका सही होता है या गलत। मैं बताता हूं आंसर। इसका सही आंसर है अग्निरेखा महादेवी वर्मा की कृति है, महादेवी वर्मा। आवारा मसीहा बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही आसान भी कह सकते हैं। पहली चीज ये है क्या? ये है जीवनी। क्या है ये? जीवनी। किसकी कृति है या किसने लिखा है आवारा मसीहा? तो चारों ऑप्शन आपके सामने है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, विष्णु प्रभाकर, महावीर प्रसाद द्विवेदी या जयप्रकाश भारती। तो I think आपने इसको बहुत बार देखा होगा, बहुत आसान हो गया होगा अब तक, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। विष्णु प्रभाकर का है आवारा मसीहा। इंदुमती कहानी है ये। इंदुमती क्या है? कहानी है। किसकी कृति है? इंदुमती कहानी किसने लिखा है? किशोरीलाल गोस्वामी, जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर प्रेमचंद। ओके, संभल के लगाइएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है और थोड़ा सा आपको कंफ्यूज भी कर सकती है। तो ये है सही आंसर इसका इंदुमती किशोरी लाल गोस्वामी। जी हाँ, किशोरी लाल गोस्वामी। कुछ लोगों ने प्रेमचंद लगाया होगा जो कि गलत है। तो इंदुमती कहानी है किशोरी लाल गोस्वामी की। इंद्रजाल, इंद्रजाल, मायाजाल, इंद्रजाल किसकी कृति है? जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद, रामधारी सिंह दिनकर। तो इंद्रजाल है क्या? यह है कहानी और इसके लेखक कौन है? तो आपने क्लिक टिक किया होगा, इसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। इंद्रजाल जयशंकर प्रसाद की कहानी है। ओके, उजली आग, उजली आग है क्या? ये निबंध है। उजली आग निबंध के लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर प्रेमचंद। जल्दी से टिक करिए क्या सही है और फिर मैच करिए क्या आपने सही टिक किया या गलत। ओके, तो इसका सही आंसर है रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है ये।
उस पार के पड़ोसी, उस पार के पड़ोसी, ये टाइटल है और ये यात्रा वृत्तांत है, इसे यात्रा वृत्त भी कहते हैं। के लेखक कौन है? भगवत शरण उपाध्याय, राहुल सांकृत्यायन, काका कालेलकर, जयशंकर प्रसाद। ओके, तो उस पार के पड़ोसी यात्रा वृत्तांत हमें ऐसा लग रहा है काफ़ी लोग गलत टिक करने वाले हैं, क्योंकि इसमें एक ऐसे लेखक हैं जो अधिकतर यात्रा वृत्तांत ही लिखते हैं। तो अगर आप वही टिक करेंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि इसके जो लेखक है वो हैं भगवत शरण उपाध्याय, राहुल सांकृत्यायन नहीं है। तो सही है भगवत शरण उपाध्याय। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं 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 गलत हो गया, सॉरी, ये भगवत शरण उपाध्याय नहीं है, ये है काका कालेलकर। तो इसको प्लीज़ मेंड कर लीजिए। अभी आ, मुझे ध्यान आया चूंकि भगवत शरण उपाध्याय आगे मिलेंगे, उन्होंने भी एक यात्रा वृत्तांत लिखा हुआ है। तो ये भगवत शरण उपाध्याय इसके नहीं है, मैं सॉरी इसके लिए बोलता हूँ, आप सही कर लेंगे। काका कालेल काका कालेलकर का है उस पार के पड़ोसी, उस पार के पड़ोसी। ओके, चलिए, एक घूंट ये है क्या नाटक है, इसके लेखक कौन है? चार आपके सामने हैं, जयशंकर प्रसाद, महावीर प्रसाद द्विवेदी, जय और भगवत शरण उपाध्याय। चार विकल्प हैं, एक घूंट है क्या, ये नाटक है, किसका है आपको बताना है। ओके, आपने लगा लिया होगा, जी हाँ, इसका भी आंसर है जयशंकर प्रसाद। करबला नाटक के लेखक कौन है? करबला एक नाटक है, किसका है आपको बताना है। आपके सामने ये चारों ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो सही आंसर बताना है। बहुत आसान है, इनको नाटक सम्राट भी कहते हैं, कहानी सम्राट भी कहते हैं, बहुत फेमस है, इनका नाम धनपत राय भी है। तो आप पहुंच गए होंगे, मुंशी प्रेमचंद का है ये। कलकत्ता से पीकिंग यात्रावृत्त के लेखक हैं। अब यहाँ देखिए भगवत शरण उपाध्याय, राहुल सांकृत्यायन, काल का कालेलकर, नामवर सिंह। तो I think अब यहाँ पे गेस कर पा रहे होंगे कि कौन है, क्योंकि इससे पहले क्वेश्चन में मैंने थोड़ा सा जिक्र किया था। हाँ जी, बिल्कुल सही आपने गेस कर लिया, भगवत शरण उपाध्याय हैं कलकत्ता से पीकिंग। ये है जो मैंने उससे पहले वाले क्वेश्चन से मैं कंफ्यूज हो गया था। तो कलकत्ता से पीकिंग है तो यात्रा वृत्तांत ही, लेकिन ये भगवत शरण उपाध्याय का है। इससे पहले मैंने काका कालेलकर का बताया, उस पार के पड़ोसी, तो दोनों को आप अपनी तरह से तैयार कर लीजिएगा ताकि कंफ्यूजन ना हो। कलम का सिपाही बहुत बार पूछा गया और कि है ये क्या, ये है जीवनी। ये किसकी जीवनी है आपको बताना है। तो जीवनी है ये किसकी आप जानते होंगे, मैं बताऊं तो ये है अमृत राय की। किसकी है? अमृत राय की। कल्पलता एक निबंध है, कल्पलता निबंध के लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हजारी प्रसाद द्विवेदी, काका कालेलकर, नामवर सिंह। तो कल्पलता निबंध के लेखक का नाम आपको इन चारों में से एक सेलेक्ट करना है।
तो आपने लगा लिया होगा। जी हाँ, सही आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये है सही आंसर। कविता के नए प्रतिमान, ये है क्या आलोचना है। आलोचना भी एक विधा होती है, किसी की आलोचना करना, उसमें कमियां निकालना, लेकिन अच्छाइयों को भी ध्यान में रखना। तो आलोचना है ये किसका है? नामवर सिंह, धर्मवीर भारती। तो इसमें आपको बताना है, चारों ऑप्शन आप देख पा रहे हो, कविता के नए प्रतिमान, तो इसका सही आंसर क्या है? नामवर सिंह। कहानी अनकहानी, ये निबंध है कि लेखक कौन है? कहानी अनकहानी निबंध के लेखक का नाम बताना है। आप देख रहे हैं गुलाब राय, धर्मवीर भारती, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी। बिल्कुल सही आंसर टिक करिए आप। ओके, तो I think आपने कर लिया होगा। कहानी अनकहानी निबंध है धर्मवीर भारती का। कामायनी जो है क्या एक महाकाव्य है। कामायनी महाकाव्य किसकी कृति है? आप सभी को पता होगा, ये किसी का गलत नहीं होना चाहिए, है ना। तो आपने देखा चारों विकल्प, धर्मवीर भारती, हजारी प्रसाद द्विवेदी, अमृत राय और जयशंकर प्रसाद। तो आपको पता है किसका है ये महाकाव्य, जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। कुछ बिखरे पन्ने, ये एक निबंध है के लेखक कौन है? कुछ बिखरे पन्ने नामक निबंध के लेखक का नाम बताना है। आपके पास चारों ऑप्शन दिख रहे हैं, I think आप सही टिक करेंगे। ओके, तो इसका सही आंसर है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। ये है इसका जो है कुछ बिखरे पन्ने निबंध के लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। कुटज बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मान के चलिए। कुटज बहुत बार पूछा जाता है, एक ललित निबंध है और इसके लेखक कौन है आपको बताना है। हजारी प्रसाद, गुलाब राय, धर्मवीर भारती या फिर रामचंद्र शुक्ल। तो बहुत आसान है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है ये कुटज। कुल्ली भाट, ये व्यंग है, ये कुल्ली भाट क्या है? ये व्यंग है, इसके लेखक कौन है आपको बताना है। तो जल्दी टिक करिए। ओके, मैं बताता हूं, इसके लेखक हैं पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। खून के छींटे, ये लेख संग्रह है और इसके लेखक कौन है? खून के छींटे नामक लेख संग्रह के लेखक आपको बताना है। भगवत शरण उपाध्याय या फिर विनोबा भावे या फिर उपेंद्रनाथ अश्क या फिर रामचंद्र शुक्ल। तो इसका सही आंसर है भगवत शरण उपाध्याय। भगवत शरण उपाध्याय। गांधी जी की देन, ये निबंध है, ये किसने लिखा है? गांधी जी की देन नामक निबंध के लेखक का नाम बताना है आपको। तो इसका सही आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। गांव सुखी हम सुखी, ये भी निबंध है, इसके लेखक कौन है? गांव सुखी हम सुखी नामक लेखक नामक निबंध के लेखक का नाम बताना है। आप चारों ऑप्शन देख पा रहे होंगे, चारों विकल्प आपके सामने हैं और सही विकल्प आपने टिक भी कर लिया होगा। ओके, तो मैं बताता हूं, इसका सही आंसर है विनोबा भावे, आचार्य विनोबा भावे।
गिरती दीवारें बहुत महत्वपूर्ण है, ये क्या है? ये उपन्यास है। गिरती दीवारें नामक उपन्यास किसने लिखा है? जैनेन्द्र कुमार, उपेंद्र नाथ अश्क, रामचंद्र शुक्ल या फिर भगवत शरण उपाध्याय। गिरती दीवारें बहुत महत्वपूर्ण है। और मैं बताऊं तो इन्होंने इसके जो राइटर हैं, इनके जो लेखक हैं, इन्होंने लक्ष्मी का स्वागत भी लिखा है। तो I think आप अगर लक्ष्मी का स्वागत का लेखक पता होगा तो ये भी आपको पता होगा। तो ये कौन है? उपेंद्र नाथ अश्क। उपेंद्र नाथ अश्क। गुनाहों का देवता, यहाँ मैंने फिर से इसलिए दिया है क्योंकि आपको एक बात ये भी बतानी थी कि ये है क्या उपन्यास है और ये किसका है, आपको मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, I think आपको पता होगा। बहुत महत्वपूर्ण लेकिन काफ़ी इजी है ये, धर्मवीर भारती का है ये गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती। गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक कौन है? ये है निबंध गेहूं और गुलाब, ये निबंध है और इसके लेखक कौन है? गुलाब राय, वृंदावन लाल वर्मा, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी या फिर राम वृक्ष बेनीपुरी। तो गेहूं और गुलाब बहुत बार पूछा जाता है और काफी इजी है। I think आपने सही टिक किया होगा क्योंकि इसका आंसर है राम वृक्ष बेनीपुरी। ओके, तो आप जरूर कमेंट करिए कितना आपने स्कोर किया। ऐसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए ले आ रहा हूँ, वहां पर भी मैंने रचनाओं के साथ साथ वो विधा, रचना विधा भी लिखा हुआ है और जो भी महत्वपूर्ण एग्जाम के लिए ज़रूरी रचनाएं और कवि उनको मैं कवर करूंगा। और वीडियो सीरीज कंटिन्यू देखते रहें। और इनकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ फॉर्म मैं इस तरह से सॉल्व फॉर्म में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ये देख रहे हैं ऐसे। और इसके लिए आपको अभी मैं व्हाट्सअप नंबर दूंगा, वहाँ पे आकर के आप पीडीएफ फॉर्म ले सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतरीन कर सकते हैं। तो फिलहाल आप अच्छे से तैयारी करते रहें, अभी बहुत मैटर मैं देने वाला हूँ, धीरे धीरे मैं चीज़ों को कंटिन्यू कर रहा हूँ और पहले जैसी क्लासेस रखने का मेरा पूरा प्रयास है ताकि आप अपनी तैयारी को पहले की तरह बेहतरीन करके अपना सिलेक्शन श्योर कर सकें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों से शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले और आप बिना किसी समस्या के वीडियो लेक्चर देख पाएँ। Thank you, जय हिंद।